तो है यह विल्कम बैक तो आप दो आप जानते हैं जैसे कि आप लोग जानते हैं तो आज वह स्टार्ट करने वाले हैं कि वह तो अगर आप चैनल में नए है तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए तो चलिए इसी अच्छे विचान के साथ स्टार्ट करते हैं हमारा क्यूब और क्यूब रूट्स का हम लोग एक एक्जांपल से स्टार्ट करेंगे तो सबसे वहला एक्जांपल है इस 243 अपर्फेक्ट क्यूब अध को 243 को हम लोग प्राइम्र एक्ट्राइशन करना स्टार्ट करेंगे तो 243 को जब हम प्राइम्र एक्ट्राइशन करना स्टार्ट करेंगे फ्रैंज तो आप लोग एक लाइन कीचे सबसे बहले तो उसके बाद algún तो यह हो जाएगा 81 अगें 3 से तो 27 अगें 3 से 9 अगें 3 से 3 अगें 3 से 1 तो इस तरह से यह तो हो गया क्यों तो 243 से हमें पता चलते हैं कि 243 पर्फेक्ट क्यूब नहीं है तो इसे करके देखें इसमें एक इसमें नंबर 2 392 क्या पर्फेक्ट क्यूब है तो 392 को भी देख लेते हैं आप देखो 392 में भी वह सेम मेठड आप लोग कॉलम बनाओगे सबसे पहले जाएगा 2 से फिर 9 तो यह 2 से जब जाएगा तो आपका कितना है यह हो जाएगा आपका 196 अगें 2 से जाएगा 98 अगें 2 से 49 अगें 7 से 7 और फिर 7 से यह भी पर्फेक्ट क्यूब नहीं है क्यूंकि इसमें तू का तो एक ट्रिप्लिट बन रहा है बट 7 का नहीं बन रहा है अब नेक्स आता है एक्जामपल नमबर 3 इसमें यह लोग कहते हैं कि 53240 क्या यह पर्फेक्ट क्यूब है वो ठीक है भई हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है हम भी देख लेतें कि यह पर्फेक्ट क्यूब है कि नहीं है 53240 अब देखो 53240 यह सबसे लग जाएगा टू से तो यहां पर फाइफ जो है वो तूजा से कट जाएगा तो यह वन बचा फिर 13 हो गया तो आप 6 अगें वन बचा फिर 6 आ गया फिर 2 आ गया फिर 0 ठीक है तो 26620 अगें इसको 2 से काटेंगे तो 2 से अगें जब इसको 3310 जो की है 13310 अगें टू से कटेंगा तो यह हो जाएगा 6 अगें 6 फाइव और 5 फिर यह अगें आपका जो है 5 से कटेंगा जो की है 1 3 अगें 3 और 1 तो यह गें 1331 अभी यह 11 से जाएगा तो 121 फिर 11 फिर 11 फिर 1 तो यहां पर हमें 11 और 2 का तो ट्रिपलेट बन रहे हैं बट कहीं ना कहीं 5 का ट्रिपलेट नी बन रहा है 5 एज़ित रहा है नेक्स पार्टी कहते है इस नाट बाइ विच स्मॉलेट नंबर 5 3 2 4 0 बी डिवाइड तो इसको डिवाइड करना पड़ेगा हम ते 5 से ठीक है तो वन ताउजन आट यहता अ पर फफेक्ट कुबब सबस्वे इत क्यूबर 10 बढ़ेट यहं जार पड़ेड बलेट रहे प्रभाइड गनलत है Madre तू, नाइन, सेवन, अब जो है, यह आपका जाएगा, थ्री से, not थ्री, let me see, हाँ, तो यह जाएगा, तो यह हो जाएगा, नाइन, और नाइन, अगें थ्री से जाएगा, थ्री, थ्री, अब इलेवन से जाएगा, तो यहाँ पर हमें थ्री का भी triplet बन रहा है, और जो टू, उसका triplet पूरानी बन रहा है, थ्री का पन रहा है, लेकिन 11 का भी पूरानी बन रहा, तो smallest number जिससे, इसे, डिवाइट करेंगे, वह होगा, टू, multiply by two, multiply by 11, थीक है, तो इस से हम लोग डिवाइट करेंगे, तो यह ह हो जाएका 2 x 2 x 11 जो कि है 44 तो 44 is the smallest number by which the following number should be divided so that the question is a perfect cube और perfect cube क्यों होगा 27 which is a cube of 3 अब आजादे है एक example number 5 में तो example number 5 कहता है दी एस्टुरेंट्स कि is 68600 a perfect cube if not find the smallest number by which it should be divided so as to obtain a perfect cube ठीक है नमबर के 68600 अब देखो यहां पर स्टुरेंट्स ले लेते हैं 2 तो यह हो जाएका 3 4 3 0 0 अब ले लेते हैं अगें 2 तो यह हो जाएका 2 1 sorry 1 7 1 5 0 अगें ले लेते हैं 2 तो यह हो जाएका 8 5 7 5 अब ले लेते हैं 5 तो यह हो जाएगा 1 7 1 5 अब ले लेते हैं अगें 5 3 4 तो यहां पर लिखेंगे 4 उसके बाद जाएगा अगें 3 तो यह हो गया 4 3 4 3 4 3 अब ले लेंगे 7 तो यह हो जाएगा 49 फिर 7 तो 7 फिर 7 तो 1 तो यहां पर देख सकते हैं कि 7 का ट्रिप्लेट बन गेंगे लेते हैं इन्होंने पूछा है विच स्मॉलेश नंबर शुद भी मल्टिप्लाइगा तो वह हो जाएगा आपका 5 ठीक है तो 6 8 6 0 0 बस भी मल्टिप्लाइड बाए 5 तो 5 0 जा 0 5 0 0 5 6 जा 30 अगें 0 आगया एक उपर तरी उपर कह रही 5 एट जा 40 43 फोर उपर गहरी 5 6 जा कितना होता है 5 6 जा 30 30 प्लस 4 34 तो यह आ गया आपका इनको मल्टिप्लाइग करने में जो की है पर्फेक्ट क्यूब और किसका क्यूब है पर्फेक्ट यह है डियर स्टिन आपका यह है आपका 70 का पर्फेक्ट क्यूब ठीक है तो यहां पर आप लिद देंगे 70 अब आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले कुश्चिन में जो की एक्साइज ही आ गई है तो यह है अपकी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन अब देखो डियुशन सेवन पॉइंट वन एक्सरसाइज यहां पर सज़े बोल तिया विच्व फॉलिग नमबर और नौट पर्फेक्ट क्यूब ठीक है तो फॉलिग नंबर मेंसे कौन पर्फेक्ट क्यूब निया है 216 यह perfect cube है अगर आप prime factorization method से भी करोगे तब भी आपको यह perfect cube ही मिलेगा तो यहाँ पे perfect cube है किसका होता है perfect cube यह होता है आपका 16 का नेक्स्ट आते है 128 यह perfect cube नहीं हो सकता क्यूंकि आप देख सकते हो कि end में जो digit है ना वह आपकी 8 है और 8 से हमें साब पता चल लाएं कि perfect cube नहीं है क्यूंकि रियस्ट्रेंट हमें पता है कि 8 मलब 8 क्यूंकि देखो जूसरा गाम कि अगर आप prime factorization से पता कर लाओ तो आप तो भी आपको बदा चल जाए कि कौन सा value perfect cube है या नहीं है क्यूंकि 8 भी आपका perfect cube होता है ना जैसे 2 का cube होता है ना इसलिए इसने मैं नहीं बोला वन्ना मैं तो इसको देखके बता दूंगी कौन सा perfect cube है नहीं है तो पहला वाला तो है आपका तो यहां पे पहला वाला में आप लोग टिक मार दो हजार तो यहां पे मैं 10 और यह जो है थर्ड नंबर यह आपको सब प्राइम फेक्टराजेशन करके निकालने मैं इसलिए निकालने क्योंकि अभी हमें इस चैप्टर में और भी सवाल करने है और मैंको आपके और भी session लेने है तो इसलिए मैं आपको यह वाला question निकरा रह तो 46656 यह perfect cube होता है 36 का क्योंकि मैंको इसलिए estimation method आता है तो इसलिए मैं फटा-फट निकाल लेरी हूं लेकिन अगर आप लोग को estimation matter नहीं आता है तो भी कोई बात नहीं है आप तब भी अराम से निकाल सकते हो तो 466 भी perfect cube है तो यहां पे आप लोग लिदो के 36 येस तो य इसको करते हैं पहला नमबर हमें दिया गया है 243 243 तो हमने पहले भी निकालता है एक्जामपल में तो यह आ गया था 381 3 से करा आगें 27 3 से करा 9 3 से करा 3 3 से करा 1 तो यह पहले भी निकालता हमने फिर निकाल दिया है अब देको smallest number क्या है 3 है जिससे हमें इसको multiply करना पड़ तो यहां पर लिख दो 3 अब आ जाते हैं हम लोग next में तो यह है 256 अब देखो 256 अगें एक number मिला तो लाइन खीचते हैं अब देखो टीशने इसको हम लोग डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं तो यह जगा 1 2 8 अगें 2 से करते हैं 64 अगें 2 से 32 अगें 2 से 16 अगें 2 से 8 अगें 2 से 2 अगें 2 से 1 तो यहां पर हमने इतना कर दिया है अब हम स्मॉलेस नंबर भी ढूड़ना है तो स्मॉलेस नंबर जिससे में multiply करना है वह है 2 अब आ जाते हैं हम लोग next में तो next आपका इन्होंने दे रखा है 72 तो 72 देखो 72 को 2 से काटेंगे सबसे बहुत तो आजाएगा 36 अगें 2 से 18 अगें 2 से 9 अगें 2 से 3 अगें 3 से 3 3 से 1 तो यहां पर हमने जो नंबर से मर्ड़िया करना है वह है 9 क्योंकि 3 3 जा 9 होता है 3 का ट्रिप्लेंट विल्कुल ही complete नहीं है उसके आ फिर आ जाते है निदाम है तो 6 75 में देखो तो इसमें सबसे वहले लेंगे 5 13 से जाएगा सबसे वहले तो 65 2 बच गया 25 तो यह 5 3 1 3 5 अगें 5 से करेंगे 27 अगें 3 से 9 अगें 3 से 3 अगें 3 से 1 तो यहां पे देख़ी कितने इज़ी अच्छा अच्छा यह जो 72 इसमें आपका smallest नंबर 3 है बस तो यहां पर आपका smallest number लिख देंगे सिर्फ 3 क्योंकि मैंने देखा तो मैंने 9 के सामने 2 लिख रहा इसलिए में को गलत सहमी हो गई यहां पर तो 675 है इसका स्मॉलेश नंबर है 5 तो आप जाते हैं नेक्स्ट में तो नेक्स्ट है 100 तो भी कर लेते हैं देखो 100 को जो मैं करती हूं तो मेरे को कितना मिलता है मेरे को मिलता है आपका 2 5 और 2 2 मतलब मेरे को 2 इंटू 5 वाला नंबर जाए जो कि है 10 तो यहां पर यह वाला भी हो गया तो देखें कितनी इसली सेकेंड कोश्चन हो गया अब थर्ट कुश्चन हमसे कहता है कि भाई फाइंड था स्मॉल नंबर मस्ट बिवाइड टू आपके तो अब देख लो सबसे पहला नंबर दिया है तो डियस्टन मैंने पहली करा था कि जब 81 को अब लोग करोगे तो 3 से काटोगे 27 3 से काटोगे 9 3 से काटोगे 3 और फिर 1 तो 4 3 आ जाएंगे लेकिन हमें परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए 1 3 अठाना हटाना पड़ेगा तो हम 3 से डिवाइड करेंगे ऐसी आता है 128 देख क्या होगा डियस्ट्रेंड एक 2 आपको हटाना पड़ेगा क्यूंकि जब आप ट्रिप्लेट बनाओगे तो आपका 2 तो 2 के बन जाएंगे पूरे अच्छी तरह लेकिन एक आपका अन्नेस्टरी आ रहा है तो आप उसको जो है खटा देंगे ऐसी करके डियस्ट्रेंड जो रहा है तो 5 से डिवाइड करेंगे ऐसी आते हैं 192 में जो है सबसे पहले आप लोग प्राइम फ्रेक्टरिशन करोगे बागी के जैसे मैं अभी आपको दिखाती हूं प्राइम फ्रेक्टरिशन करके 192 तू से डिवाइड होगा सबसे पहले तो 9 ती 6 तू से डिवाइड अगें 48 तू से डिवाइड अगें 24 तू से डिवाइड लेल तू से डिवाइड 6 तू से डिवाइड 3 तू से डिवाइड 1 तो यहां पर हमें 3 हटाना पड़ेगा क्योंकि 2 के तो दो अच्छे घासे प अब नेक्स आते हैं परिक्षित is making a cuboid of plasticine तो परिक्षित जो एक बच्चा है बोला वाला वो कहना वो आपकी तरह एक cuboid बना रहा है क्या कहना है क्या कहना है cuboid का plasticine का बना रहा है जिसकी साइड है 5 cm 2 cm 5 cm how many such cuboid will he need to form a cube कितने cuboid उसको total चाहिए होंगे ताकि वो cube बना सके तो अब देखो क्यों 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 बना सकते हैं कैसे अब देखो देखा होगा कि जब आप मार्चिस का दिब्बा खरीदना जाते हो ना वजार में तो आपको पूरा पैकेज देते हैं दुकांदा और पूरी क्यूब के शेप में होता है लेकि जब अंदर से खोलते हो तो आपको 10 च्कीवयद छोटे छोटे मिल जाता है यह बात तो आप को बिल्कुल होगी कैसे बनाए यह में देखो बनाने के लिए पर देखो जी जो आपें अगर आप लोग करो तो आपkanा दिव लोग करेंगे हम लोग करेंगे हम लोग को पर्फेक्क Q बनाने के लिए हम लोग को एक 5 और चाहिए दो to और चाहिए तो यह हो जाएगा है फाइंड यूब रूट ओफ यह आपका एक्जाम्पल नंबर सिक्स तो क्यूब रूट ओफ एट थाउजन मैं आपको निकालके दिखाती हूं देखो वैसे तो देखने में ही बहुत ही एजी है एट थाउजन किसका क्यूब होगा यह आपका 20 को तो डियुस्टे ने चलिए अब देखते हैं तो हमें तो पता ही है कि भाई एट थाउजन को जब आप करोगे तो आपका दो तो किसके पेर बनेंगे टू के और एक फाइव का जिससे अब साब पता चलता है कि यह जो है 20 का क्यूब है क्योंकि 20 मुल्टिप्लाइब 20 मुल्टिप्लाइब 20 होग अब आते हैं फाइन क्यूब रूट ओफ 1 3 8 2 4 बाय प्राइम फेक्टराइजेशन मेटर तो देखने में पता चल लेए डिया स्टूडेंट्स कि यह किसका क्यूब है अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको जो है 30 तक क्यूब भी पढ़ाया थे यह जो है आपका 24 का सबी नंबरों का चलिए स्टार्ट हो जाते हैं क्यूब रूट निकालने में तब देखो 64 का क्यूब तो मैं ऐसी डैरेक्ली बता देती हूँ जब आप पेरिंग करोगे तो 2 ट्रिप्लेट बनेंगे 2 के क्यूब के 4 का क्यूब होता है फिर आता है 512 512 यह होता है आपकर कि इसे करके 10648 यह किसका जो है क्यूब होता है यह जो है नंबर डियस्ट्रिण यह आपका किसका क्यूब होना चाहिए पहले तो आप में कोई करके पताओ कमेंड में वनना हम लोग पटा पट इसको निकाल भी सकते हैं बहुत इसको निकालना बहुत सारे बच्चेंसे कहते कि निकालना बहुत डिफिकल्ट होता है कैसे निकालना इसलिए निकालना बहुत इजी होता है इसलिए आप क्यों अराम से निकाल सकते हो यह 22 का और अगर आप लोग इसका प्राइम फेक्टरिशन करोगे तब भी आपके त्रिप्लेट्स बनके 22 दिख लेगा ऐसे 27,000 को निकालना है मैं आपको बात बार बता रही हो दिए तो प्राइम फेक्टरिशन से ही आप यह साही चीज़े निकालो गए उसके फिर डिफ्लेट्स नेक्स्त आता है 515625 तो यह है आपका किसका क्यों तो डिफ्लेट्स यह वाला जो है यह है आपका 25 25 का क्यूब ऐसी आ जाते हैं हम लोग 13824 जो भी अभी हमने निकाला था 24 का 110592 इसको देख लेते हैं तो जैसे कि आप लोग यहां पर देख की रहे हो और सब भी को पता होगा कि वैसे किसका क्यूब है लेकिन फिर भी एक बार आप लोग अच्छी तरह से चेक कर लो कि किसक होना चाहिए क्यों बहुत साथ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैं हमने समझ में नहीं आ रहा है किसका क्यूब है यह यह कुछ भी चीज जो कि आपको कंफ्यूजन लगती हो तो यह चानक से क्या हुआ यह जो है स्क्रीन लैग हो रही है तो यहां पर प्राइम फ्रेक हो जाता है फ्रीयच् devotees आपको का नाइवन और तो इसको भी देख लेते हैं तो imperial ओ लिए क्यों नियों और यह इश्ट काVत कि में प्राइम गयो कहते हैं मैंने प्राइम व tom आपट करवारें देख रितने हैं 3 का 27 होता है 5 का 125 होता है 7 का 343 होता है तो यह है आपका नेक्स जरूरी नहीं है कि 15 का क्यूब देखो एंड तो 5 से कर रहा है इसका स्क्वेर भी 5 से एंड करता है लेकिन इसका क्यूब यह 25 से नहीं करता है यह 3375 है जिसमें 75 आ रहे है लास्में नेक्स जरूरिओर नेक्स जरूर नेक्स जstill performer 5 क्यूलत देख लो और क्यू का क्यूब देख लो खुद एट उसके वारनेक्स क्यूब फ़ाफोट क्यूब आप टू डिजट नंबर तो यहां पर टू डिजट नंबर का में भी शब्द नहीं हमाल होंगा में भी री डिजट नंबर नहीं 3 कुब सफ्वूजन्ड होता है फो डिजिट नंबर तो तो माम लाइन यह आता तो यह सॉजैगा पॉल्स a cube of a two digit number may have seven or more digits तो seven or more digits कैसे अब देखो आप पूरा उसका cube तो निकालोगे नी 99 का thousand का hundred का देख लो hundred का cube होता है खुद आपका six digits का hundred का cube आपका जो है खुद होता है seven digits का और यह कह रहा है seven यह उससे ज्यादा आपका two digit number का cube होगा नहीं ऐसा होई नहीं सकता नेक्स आते हैं the cube of a single digit number may be a single digit number yes this is true because two का cube one two का cube eight होता है जो कि single digit number है और one का cube भी one होता है तो चलो distance यह तो हमारा हो गया है ठीक है तो thank you so much dear students watching the video I would like it and enjoy thank you so much for watching